नमस्कार दोस्तों, एम के अंजू ब्लॉग में आप सबका स्वागत है दोस्तों। तो देखिए बरसात का मौसम ख़त्म होने वाला है, अब ठंडा का मौसम आने वाला है। तो देखिए दोस्तों, ठंडा का मौसम ही आते ही गांव की माताएं बहनें जो चिपरी गोठा से चूल्हा जलाती हैं, जैसे हम भी जलाते हैं, तो अपने रसोई घर से चूल्हा बाहर कर देती हैं, जैसे आंगन में या छत पर, जिसका जैसा साधन रहता है। आप लोग भी पता है दोस्तों कि मेरा भी चूल्हा छत पर ही है, किचन से बाहर। तो देखिए दोस्तों, आज छुन्नू के पापा बोले कि चलो आज तुम्हारे लिए नए तरीका से हम चूल्हा बना देते हैं। चूल्हा बाहर मत रखो, सिर्फ धुआं बाहर करो। धुआं के चलते ही बाहर करना पड़ता है, लेकिन बाहर में चूल्हा तो धूप से, हवा से, पानी से बाहर के चूल्हा का सामना ही करना ही पड़ता है। तो देखिए दोस्तों, हम आ गए हैं ये ऊपर छत पे ऊपर, जहाँ मेरा किचन का रूम है। तो देखिए ये चूल्हा बनाने में क्या क्या सामान लगता है सब आप लोग को हम दिखाते हैं वीडियो में। एक कढ़ाई हम बालू लिए हुए हैं, ये चार को खपरा भी नीचे से हम लेके आए हैं, और ये रड़ है, पच्चीस पीस लिए हुए रड़, एक फीट का कटा हुआ है लंबाई में। और इधर ये दो टीना लिए हुए हैं, ये तेल का खाली किया हुआ टीना है। इस तरह एक छुनू के पापा काट लिए हैं, लंबा कर लिए हैं कटिंग करके। और देखिए इसी तरह दूसरा टीना को भी हम काट लेंगे दोनों मिलके। देखिए चाकू और लकड़ी के मदद से इस तरह काट लेते हैं। पहले ढक्कन काट रहे हैं, देखिए इस तरह ये ढक्कन अच्छा से कट गया है। देखिए दोनों साइड से खुल गया है इसका ढक्कन। तो अब कैंची के मदद से देखिए लंबा भी कर लेते हैं काट के। देखिए इस तरह काट लेंगे, ये भी खुल गया है। अब इसको अच्छा से ये लकड़ी के सहारा से थोड़ा सा पीट पीट के सीधा कर लेंगे। ये भी सीधा हो गया है अच्छा से। इसके बाद ये दोनों को रिपीट मार के जोड़ देंगे। देखिए इस तरह दोनों को जोड़ देते हैं एक दूसरे पर चढ़ा के। देखिए जुट भी गया है और पैम्प भी बना लेंगे हम लोग दोनों मिलके। इसको देखिए मोड़ के पैम्प बना लिए हैं और दो चार तार है, इसी से बांध लेते हैं। और ये टीना वाला ढक्कन है, पैम्प के आगे भाग में हम लोग लगा दे रहे हैं, जो ऊपर में रहेगा, कि जिसमें ये ढक्कन लगने से बरसात का पानी पैम्प के द्वारा चूल्हा के पास ना आए और अगल बगल से देखिए साइड साइड से धुआं आसानी से निकल जाए, ऊपर से पानी भी ना आए घुसे पैम्प में। तो ये धुआं निकलने वाला पैम्प बन के तैयार हो गया है। और देखिए इधर खपरा जो लाए हैं अभी, छान का घर इसी से बनता है, अभी भी गांव में अच्छा से मिल जाता है, अभी भी है भी गांव में छान का घर। तो इसी को भी हम लोग देखिए खपड़ा को ज्वाइंट कर लेते हैं, इसको भी पैम्प बना लेंगे। ये दो दो को मिला के देखिए इस तरह पैम्प बना लिए हैं, तार से अच्छा से बांध बांध के दो तीन जगह बांध लिए हैं मजबूत से। ये देखिए दोनों पैम्प बन गया है।
और अभी अच्छा से माटी भी फूल गया है मेरा, तो हम आ गए हैं ये माटी लेने के लिए। ये अच्छा से ये देखिए कुट्टी पुआल है, मिट्टी में दे दे रहे हैं। उसके बाद अच्छा से मिला देंगे। मिट्टी को हम आधा देरी तक ले फुलाए हैं, ज़्यादा देर तक कि अच्छा से मिल जाएगा मिट्टी अच्छा से सानने के टाइम। तो देखिए इस तरह मिलाएंगे हम। ये चूल्हा चुने के पापा बोले कि तुम बहुत परेशान होते रहती है, तो चलो तुम्हारे लिए एक अच्छा तरीका से हम चूल्हा बना देते हैं कि बरसात में भी खाना बनाने में बाहर में दिक्कत होता है, हवा से भी चूल्हा अच्छा से नहीं लहरता है, धुआं से भी परेशानी है, लकड़ी भी ज़्यादा खपत होता है, खाना भी जल्दी ठंडा हो जाता है। तो इस सब के राहत के लिए हम अलग तरीका से चूल्हा बना रहे हैं। एक खाना भी देर तक गर्म रहेगा, लकड़ी का भी बचत होगा, एक चूल्हा में दो बर्तन भी चढ़ेगा। तो चलिए दोस्तों मेरे वीडियो में आज बने रहिए, हम दोनों मिलके कैसा चूल्हा बनाते हैं आप लोग ज़रूर देखिएगा पूरा वीडियो। तो देखिए हम देखिए हम आ गए हैं अब यहाँ छत के ऊपर, जहाँ मेरा ये रसोई घर है। देखिए यहाँ पहले छत के जहाँ हम चूल्हा बनाएंगे वहाँ मिट्टी से लेप लगा लेते हैं कि चूल्हा लगाएंगे लहराएंगे वहाँ छत धीपेगा नहीं, इसलिए हम नीचे मिट्टी का लेप लगा दे रहे हैं। देखिए जितना लंबा चौड़ा में चूल्हा बनाएंगे उतना लेप लगा लिए हैं। उसके बाद देखिए छुन्नू के पापा इधर ईंटा बिछा दे रहे हैं मिट्टी के ऊपर, लंबाई जितना रखेंगे उसके अनुसार से हम ईंटा बिछा रहे हैं। उसके बाद ये देखिए बर्तन को चढ़ा के हम देखेंगे इस पर कि मेरा लंबा दोनों जो बर्तन हमेशा खाना बनाते हैं वही बर्तन रखेंगे नापी से। देखिए इस तरह कि दोनों चढ़ रहा है आसानी से। और रड़ भी ऊपर से बिछा लिए हैं, एक दूरी एक उंगली का घुसने के दूरी से हम रड़ बिछाए हैं और नीचे से हवा आएगा और छा भी गिरेगा नीचे से। रड़ के ऊपर चूल्हा लगाएंगे हम। और उसके ऊपर देखिए ईंटा फिर से बिछा दे रहे हैं और वहाँ आधा ईंटा दे के हम पैक कर दे रहे हैं। और जो कढ़ाई बालू था सो चूल्हा में हम डाल दे रहे हैं कि चूल्हा जलने के बाद बालू धीप जाएगा तो देर तक चूल्हा भी गर्म रहेगा। और मिट्टी बालू के ऊपर से लेप दे रहे हैं। देखिए इस तरह ढलाव की तरफ और चिलकन की तरफ, जैसे आप लोग को भी दिख रहा होगा वीडियो में। उसके बाद ऊपर से देखिए ये ईंटा भी दे दे रहे हैं। इसके बाद देखिए यहाँ जो आप लोग को दिख रहा होगा वीडियो में, यहाँ जो छेदा छूटा उसी के सीधा में हम धुआं निकलने वाला पाइप लगाएंगे। और देखिए इस तरह अब लेप लगा दे रहे हैं हम। देखिए ये धुआं निकलने वाला पाइप लगा दे रहे हैं। ये खपरा वाला पाइप हम पहले नीचे लगाए हैं, इससे धुआं का तापमान ज़्यादा गर्म रहता है तो नीचे का खपरा ज़्यादा जल्दी ख़राब नहीं होगा।
अब ये दूसरा खपरा वाला पैम्प जोड़ रहे हैं, उसके बाद टीना वाला जोड़ेंगे। देखिए जोड़ लिए हैं हम लोग।
अब इसको भी माटी से अच्छा से लेप कर देते हैं, धुआं ना निकले। और इधर सीमेंट से पैक कर दे रहे हैं ऊपर करकेट के ऊपर। और ये दो दिन के बाद चूल्हा सूख गया है, तो हम ये चूना से देखिए पहले निपाई कर दिए हैं। उसके बाद कलर से देखिए हम दो कलर का चूल्हा में कलर डाल रहे हैं पंप के साथ। देखिए कलर पूरा हम चूल्हा में देंगे। ये देखिए ईटा वाला कलर हम डाल रहे हैं दो कलर में मिला के। उसके बाद देखिए हम लोग का ये पूर्वजों से नियम है कि नया चूल्हा में तिलक लगा लेते हैं पहले सिंदूर का, उसके बाद चूल्हा जलाते हैं। देखिए चूल्हा जलाएंगे, अब ट्राई करते हैं हम चूल्हा जला के। और देखिए चूल्हा जल गया है, धुआं बाहर चूल्हा अंदर। तो दोस्तों आज का वीडियो हम यहीं तक रखते हैं। बाय दोस्तों।